आज हम लोग डिस्कस करेंगे मॉक नाइन टेस्ट का जो हमने पेपर करवाया था कंडक्ट, उसका सॉल्यूशन डिस्कस करेंगे। तो आ, ये पेपर काफ़ी टफ था और मैंने कोशिश करी थी कि इस पेपर के अंदर ऐसे क्वेश्चंस लूँ जो कि प्रीवियस ईयर एग्जाम में तो आए हुए हैं, बट उनके आ, बहुत ही ज़्यादा फिल्टर आउट क्वेश्चंस मैंने इसके अंदर डाले थे और उसका रिजल्ट भी देखने को मिला। ऑन एन एवरेज मार्क्स जो थे पंद्रह के आसपास रहे, चालीस में से पंद्रह जो थे वो एवरेज मार्क्स रहे, ठीक है। फोर्टी थ्री फोर्टी फोर स्टूडेंट्स ने अप्रॉक्स इस पेपर को दिया था। और ये थोड़ा सा अजीब है, मुझे लगता है कि super prime group में मेंबर्स तो काफ़ी हैं, more than ninety plus members हमारे पास super prime group के हैं, लेकिन पेपर मुझे लगता है कि कम ही लोग इंटरेस्टेड रहते हैं। I don't know what is the reason. हो सकता है बहुत सारे लोग केवल पीडीएफ नोट्स के लिए ही हों और Mock Test नहीं देना चाहते हों। खैर वो उनका अपना चॉइस है, क्योंकि नाइन्टी प्लस लगभग हमारे पास यूट्यूब के super prime में है एंड थर्टी वन थर्टी टू जो मेंबर्स हैं वो हमारे super prime Telegram Group में हैं, लेकिन कुल मिला के फोर्टी थ्री लोगों ने लगभग इस पेपर को दिया था। और मेरी कोशिश रहेगी कि मेरा कहना रहेगा कि आप लोग अगर किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो Mock Test मिस ना करें, Mock Test देते रहें, क्योंकि सॉल्यूशन तो चलो मैं डाल दूंगा, लेकिन बात क्या होती है, वही चीज़ है कि जो ऑन the field का जो प्रेशर होता है, ऑन the field आपका माइंड कैसे काम करता है, वही तुम्हें सिलेक्शन दिलवाएगा। तो फील्ड यानी कि एग्ज़ाम के टाइम में तुम्हारा माइंड कैसे काम करता है, तुम कैसे क्वेश्चंस को सेलेक्ट करते हो, कैसे आंसर पिक करते हो, वही आपका सिलेक्शन करेगा, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखें। इसलिए अगर जो भी मौके मिल रहे हैं Mock Test देने के, वो Mock Test देते रहें, ठीक है, उनको स्किप मत करें, ठीक है। ओके, now यहाँ पर दूसरी बात, जैसा मैं हर बार कहता हूँ कि मेरी कोशिश यही रहती है कि ये नॉर्मल Mock Test ना हो, इनके अंदर मैं क्वेश्चन ऐसे डालूँ कि आपके उसके अंदर गलत होने के चांसेस मैक्सिमम हो, क्योंकि हमारा काम ये नहीं है कि तुम्हें आपको मैं मैक्सिमम मार्क्स की तरफ ले जाऊँ। मेरा काम ये है कि आपको वो क्वेश्चंस दिखाना जो कि मतलब छाट के, मतलब more than thousands of question में से ऐसे क्वेश्चन छाट के लाना जिनको सॉल्व करना इतना आसान नहीं होगा। तो उसी के लिए हम लोग ये पूरा तैयार करते हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर देखो क्वेश्चन, ये क्वेश्चन था बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन मेरे को लगा और मैंने डाला, और मोर देन एट्टी परसेंट लोगों ने क्वेश्चन गलत करा है। बहुत ही आ, बड़ी बात है, काफ़ी ज़्यादा लोगों ने इसको गलत करा। सिंपल सा क्वेश्चन था, देखो यहाँ पे पूछी गई है डीसी जनरेटर के अंदर रोटेटिंग आर्मेचर कॉइल जब पैरेलल होगा लाइंस ऑफ फ्लक्स के, ठीक है। तो यहाँ पर दो चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं, कॉइल की बात हो रही है, कंडक्टर की नहीं। दूसरी बात, जब वो पैरेलल होगा लाइंस ऑफ फ्लक्स के, तो जरा देखते हैं कंडीशन क्या होगी। तो फॉर एग्जांपल अगर ये नॉर्थ है और ये साउथ है, अगर हम एक सिंगल कॉइल ले लें तो सिंगल कॉइल हमें कुछ ऐसे ही तो दिखती है, इस तरीके की सिंगल कॉइल होती है, ठीक है। ये हो गई कॉइल वन, तो कॉइल इस तरीके की होती है, ठीक है। तो अब देखते हैं, एक कंडीशन ये हो गई कि कॉइल हमारी जो है वो ये गई हुई है इस तरीके से, ठीक है। एक कंडीशन ये हो गई। दूसरी कंडीशन क्या होगी कॉइल की कि नॉर्थ ये साउथ है एंड कॉइल हमारी क्या है, वर्टिकली अप है, ये है, ये कंडीशन दी हुई है, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर। तो एक कंडीशन ये है जिसके अंदर ये जस्ट पैरेलल है फ्लक्स के। तो देखो फ्लक्स लाइंस ये जा रही हैं, अगर ये हमारी फ्लक्स लाइंस हैं तो कॉइल हमारी क्या है, जस्ट पैरेलल है, ठीक है। समझ में आ रही बात ये, बिल्कुल पैरेलल, ये थ्री डी से आप थ्री डी इमेज से समझ सकते हैं। नाउ इस केस में एक कॉइल ये हो गई, यानी कि ये क्या है, जीरो डिग्री के एक्सिस पर है। दूसरा क्या है, ये यहाँ पर क्या है कि कॉइल परपेंडिकुलर है, ठीक है। तो अगर ये फ्लक्स लाइंस इस तरीके से नॉर्थ से साउथ निकल के जा रही हैं तो कॉइल क्या है, इसके 90 डिग्री पर है, just perpendicular to the flux lines, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। तो ये कहलाएगा कंडीशन कि कॉइल इसके अंदर क्या है, कॉइल जो है वो तुम्हारी पैरेलल में है और यहाँ पर जो कॉइल है वो कैसी है, परपेंडिकुलर है, ठीक है, क्लियर हो गया। अगर कॉइल पैरेलल है तो इस केस में क्या होगा, minimum flux linkage, minimum flux link, flux link कितना होगा, मिनिमम होगा। क्यों? क्योंकि देख सकते हो अगर कोई चीज़ मान लेते हैं शीट हमारी इस तरीके से पड़ी है और लाइन उसके पे उस पे से निकल रही है, तो आप देख सकते हो बहुत ही कम फ्लक्स लिंकेज होगा। वहीं पर अगर यही बुक या कॉपी मैंने इस तरीके से परपेंडिकुलर रख दी तो सारी की सारी लाइन जो होंगी इसके अंदर से इस तरीके से पास होंगी। तो इस कंडीशन में मैक्सिमम फ्लक्स लिंकेज, तो बिल्कुल देखो यहाँ पर ये जो परपेंडिकुलर वाला केस होता है इसके अंदर हमें क्या मिलता है, इसके अंदर हमें maximum flux linkage, maximum flux linkage मिलता है, ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरी कंडीशन आती है यहाँ पर फ्लक्स कटिंग एक्शन की, यानी कि चेंज ऑफ फ्लक्स लिंकेज। तो अगर इस कॉइल को मैं ऊपर मूव कराता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर जब ये मूव करेगी तो ये सारी लाइन इसके ऊपर से निकल रही हैं और कुछ लाइन इसके नीचे हैं, तो ऐसे में क्या होगा, ज़्यादातर लाइंस को ये कट करती हुई जाएगी, ठीक है। तो यानी कि मैक्सिमम कटिंग एक्शन, तो मैक्सिमम फ्लक्स कटिंग एक्शन यहाँ पर हमें देखने को मिलेगा, मैक्सिमम फ्लक्स कटिंग होगी, ठीक है। और अगर हम यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर क्या है कि सारी लाइनें जो हैं वो इस तरीके से हैं, ठीक। अब ये जब इसको हम मूव कराएंगे तो ये ऐसे मूव करेगा। इस कंडीशन में अगर कॉइल ऐसी तो करके जाएगी नीचे, तो इस कंडीशन में आप देख सकते हो यहाँ पर जब जाएगी तो काफ़ी हद तक कॉइल जो होगी वो पैरेलली चलेगी और क्या होगा, थोड़ी देर बाद जाके कटिंग एक्शन हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अगर मैं कॉइल को इस तरीके से मूव कराता हूँ तो ये कॉइल जो होगी इस पर्टिकुलर फ्लक्स लाइंस को मिनिममली कट करेगी, समझ में आ रही है। तो यहाँ पर क्या होगा, minimum cutting action, minimum flux cutting action, flux cutting. आप देख सकते हो इसको हम लोग इस तरीके से भी देखते हैं कि जब ये कंडक्टर होता है और ये लाइंस होती हैं तो कंडक्टर को जब मैं मूव कराता हूँ तो क्योंकि कंडक्टर पैरेलली मूव करता है फ्लक्स लाइंस के, तो मिनिमम कटिंग एक्शन होता है। इसीलिए जो एम एन ए होती है वहाँ पर हमें जीरो ई एम एफ इंड्यूस्ड मिलता है, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर अब देख लो, यहाँ क्या पूछा गया है कि कॉइल क्या है, पैरेलल है लाइंस ऑफ फ्लक्स के, यानी कि ये वाले केस की बात हो रही है। तो इस केस में क्या होगा, फ्लक्स लिंकेज मिनिमम होगा और मैक्सिमम फ्लक्स कटिंग एक्शन देखने को मिलेगा। तो फ्लक्स लिंकेज मिनिमम और फ्लक्स कटिंग एक्शन यानी कि flux rate of change of flux linkage maximum होगा। तो ये B one is the correct option. I hope समझ में आ गया होगा। बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था, काफ़ी लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत करा। ये साइड में जो व्हील आप देख रहे हैं, this wheel is basically showing the number of number of wrong attempts. समझ में आ रही बात है कितने लोगों ने गलत इसको करा है। नेक्स्ट हम क्वेश्चन की बात कर लेते हैं कि यहाँ पे कह रखे हैं कि जो लाइन होती है क्रिटिकल रेजिस्टेंस की डीसी जनरेटर में, तो वो जो ओसीसी करेक्टरिस्टिक होती है उसको टच करती है, इंटरसेक्ट करती है या टच ही नहीं करती या पैरेलल चलती है। तो इसके ऊपर बात समझ लेते हैं। तो क्रिटिकल रेजिस्टेंस क्या होता है, जब भी हम लोग बात करते हैं सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर की, सेल्फ एक्साइटेड, तो सेल्फ एक्साइटेड डीसी जनरेटर जो होते हैं उनके अंदर सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि वो ऑपरेशन प्रॉपर करने के लिए उनके लिए ज़रूरी होती है कि वोल्टेज का बिल्डअप प्रोसेस हो, वोल्टेज बिल्डअप। इसको मैंने डीसी मशीन के लेक्चर में बहुत डिटेल में पढ़ाया है वोल्टेज बिल्डअप का प्रोसेस। तो voltage buildup is a very important part of DC generator, ठीक है। Self excited DC generator, self में जैसे सीरीज हो गया, सीरीज डीसी जनरेटर हो गया, शंट हो गया, ठीक है, कंपाउंड हो गया, इन सब में तो वोल्टेज बिल्डअप के लिए कुछ कंडीशंस हैं, जैसे कि स्पीड जो है, जो आपकी रोटर की स्पीड है वो ग्रेटर देन होनी चाहिए क्रिटिकल स्पीड से, रेजिस्टेंस जो है शंट वाइंडिंग का वो कितना होना चाहिए, वो कम होना चाहिए क्रिटिकल रेजिस्टेंस से, ठीक है। इसी तरीके से जो फ्लक्स है फील्ड वाइंडिंग का वो सपोर्ट करना चाहिए रेसिडुअल फ्लक्स को, सपोर्ट में होना चाहिए रेसिडुअल फ्लक्स के। तो इसी तरीके से ये तीन चार कंडीशंस हैं जो आपको इंपॉर्टेंट हैं, जो पता होनी चाहिए, ठीक है, क्लियर हो गया। And final is the there is there must be a residual flux into the system, ठीक है, कि होना ही चाहिए रेसिडुअल फ्लक्स, वरना कैसे लाओगे। तो अगर हम इसमें ध्यान से देखें तो यहाँ से पिक्चर के अंदर एंट्री होती है क्रिटिकल रेजिस्टेंस की। तो क्रिटिकल रेजिस्टेंस यहाँ पे बताता है कि अगर हम मैग्नेटाइजेशन कर्व की बात करें तो ये हो गया field current and this is particularly the voltage. तो अगर हम इसका कर्व बनाएं तो कुछ इस तरीके का कर्व हमें देखने को मिलता है, ठीक है। तो जो लाइन इसको बिल्कुल टच करके निकलती है यहाँ से इस तरीके से टेंजेंशियली टच करके निकलती है, ये जो पर्टिकुलर लाइन होती है सेंटर से पास होगी, सॉरी एक मिनट रुको, इसको थोड़ा सा साफ कर दे रहा हूँ मैं, आ, इसको हम इस तरीके से बना सकते हैं, ये रहा। तो ये जो लाइन बेसिकली ये निकलती है, ठीक है। तो ये जो टच करके निकलती है इस पर्टिकुलर पॉइंट से, इस लाइन को हम लोग कहते हैं आर क्रिटिकल। तो this is basically the critical field resistance, ठीक है। तो फील्ड रेजिस्टेंस की वो क्रिटिकल वैल्यू जिससे तुम्हारा एक्चुअल रेजिस्टेंस जो है वो कम होना चाहिए। तो मान के चलते हैं क्रिटिकल रेजिस्टेंस की वैल्यू दस ओम है, सौ ओम है, ठीक है। तो फील्ड रेजिस्टेंस आपका जो है वो लेस देन हंड्रेड ओम होना चाहिए। सो ये जो होती है जस्ट टच करती है, ठीक है, समझ में आ रही है। तो C one is the correct option, just touch करके जाती है। तो यहाँ पे भी मैंने देखा बहुत सारे लोगों ने इंटरसेक्ट वाला या पैरेलल वाले पे टिक करा है, तो देख सकते हो आप लोग इसको भी 80% लोगों ने गलत जवाब दिया है। तो इसीलिए इस बार नंबर बहुत कम रहे, 40 में से 15 नंबर जो थे ऑन एन एवरेज मार्क्स रहे हैं, जो कि बहुत ही कम है, ठीक है। तो ये आ, नंबर कम को आप मत देखो, मैं हर बार कहता हूँ, यहाँ पे ये देखो जब इस Mock Test को दे रहे हो जो मैं डिज़ाइन कर रहा हूँ, आपका एम होना चाहिए कि ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो हम आंसर नहीं कर पाए, यानी कि ऐसे वो मेरा काम है या Mock Test का जो ओरिजिनल पर्पस है वो ये बताना है कि ये ये गैप रह गए हैं आपकी तैयारी में, समझ में आ रही बात ये। तो जैसे हम लोग रिहर्सल करते हैं किसी भी एग्जाम की नेट पे या क्रिकेट मैच में, तो रिहर्सल का काम होता है कि अगर तुम्हारी बाउंसर वीक है तो कोच तुम्हें बाउंसर ही मारता है ताकि तुम्हारी वो स्ट्रांग हो सके। तो Mock Test का जो मेन पर्पस होता है कि आपके वो गैप्स को पहले ही पता कर लेना जो कि एग्जाम के टाइम में आपको फेल करवाएंगे, तो वही हमारा काम है, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, पूछा गया है कि डीसी मोटर का कौन सा पार्ट में मैक्सिमम फ्लक्स हमें देखने को मिलता है। तो बेसिकली अगर हम बात करते हैं डीसी मशीन की, तो डीसी मशीन के अंदर ये पोल्स होते हैं। तो आपको पता है कि क्रॉस, क्रॉस मैग्नेटाइजेशन इफेक्ट के कारण क्या होता है कि इनका जो फ्लक्स होता है नॉर्थ से साउथ जाने वाला, वो सीधा सीधा ना जाके बिकॉज ऑफ आर्मेचर रिएक्शन कुछ इस तरीके से जाता है, या तो ऐसे जाएगा या फिर ये इस तरीके से जाएगा, ठीक है, depend on the rotation of magnetic M M M M sorry M N A magnetic neutral axis, ठीक है, कि एम एन ए किधर शिफ्ट हो रही है, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। तो आप एक बात को ध्यान से समझो, सबसे पहले दो चीज़ें इंपॉर्टेंट है, मान के चलते हैं रोटर है, अगर रोटर इस तरीके से घूम रहा है तो ये वाला जो पॉइंट है, जैसे मान लो घूम रहे हो तुम, अब तुम अगर इस पर खड़े कर दी जाए तो तुम ऐसे करके तो जाओगे, तो सबसे पहले ये वाला पॉइंट आएगा तुम्हारी नज़र में, ठीक है, एंड देन ये वाला पॉइंट आएगा, एंड देन जब तुम जाओगे तो ये, तो तुम टाटा किसे करोगे, मान लेते जब तुम एंटर कर रहे हो तुम हाथ जोड़ के एंट्री कर रहे हो, एंट्री कर रहे हो यहाँ पर, और जब जा रहे हो तो टाटा बाय बाय कर रहे हो, वो किस पॉइंट को कर रहे हो, बी वाले पॉइंट को। ऐसी जब तुम इस वाले पोल में पहुँचोगे तो जब यहाँ पे एंट्री करोगे तो हाथ जोड़ के एंट्री यहाँ से करोगे तो this is your A point, और जब तुम यहाँ से घूम के रोटर यहाँ जाएगा तो टाटा बाय बाय करोगे, वो किसको करोगे, बी वाले पॉइंट को। समझ में आ रही बात ये? तो टाटा बाय बाय किसको कर रहे हो, बी वाले को। तो जिसको बाय कर रहे हो वो क्या होता है, वो छूट गया पीछे, तो उसको हम कहते हैं ट्रेलिंग एज। ट्रेलिंग एज समझ लो ध्यान से, ट्रेलिंग एज, इसको मैंने लेक्चर्स में कवर करा है, ये भी आपका ट्रेलिंग एज, ठीक है, जिसको हम टाटा बाय बाय करेंगे जब हमारा रोटर निकल जाएगा, जो पीछे छूट जाएगा। और जो हमारा एंटर कर रहे हैं जहाँ पे, जो एज सबसे सामने से पड़ रहा है, जिसको हाथ जोड़ के हम एंट्री ले रहे हैं, वो कहलाता है लीडिंग एज, ठीक है, वो लीड कर रहा है हमसे, तो leading edge, this is the leading edge, इधर ये वाला लीडिंग एज, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। तो एक कॉन्सेप्ट तो ये हो गया ट्रेलिंग एज और लीडिंग एज का कॉन्सेप्ट क्या होता है। दूसरी बात आती है कि जब भी हम बात करते हैं डीसी मशीन में आर्मेचर रिएक्शन की, तो अगर तुम्हारा नॉर्थ साउथ ये है, एम एन ए है सेंटर में, but because of the armature reaction M N A shift होगी, तो अगर जनरेटर है तो M N A in the direction of rotation shift होती है, ये हो गई, समझ में आ रही है, एम एन ए इधर चली जाएगी अगर रोटर इधर घूम रहा है। और अगर क्या है, अगर तुम्हारा जन मोटर है तो एम एन ए जो है वो opposite to the direction of rotation, मतलब ये अगर डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है तो एम एन ए इधर शिफ्ट होगी, समझ में आ रही, opposite to the direction of rotation, समझ में आ गया। ये दूसरा कॉन्सेप्ट, पहला कॉन्सेप्ट ट्रेलिंग एज और लीडिंग एज, दूसरा कॉन्सेप्ट एम एन ए की शिफ्टिंग। तो जनरेटर तो in the direction of rotation, motor है तो opposite to the direction of rotation, ठीक है, दो कॉन्सेप्ट क्लियर हो गए। देन यहाँ पर आता है तीसरा कॉन्सेप्ट, ये आता है कि अगर हम बात करते हैं एम एन ए की शिफ्टिंग की, तो फॉर एग्जांपल ये कोई मशीन है जिसके अंदर ये हो गया नॉर्थ पोल, ये हो गया साउथ पोल, और एम एन ए तुम्हारी इधर शिफ्ट हो गई। एम एन ए शिफ्ट होने का मतलब क्या है कि इस पर्टिकुलर एक्सिस पर हमारे जो कंडक्टर्स हैं उनके अंदर ई एम एफ इंड्यूस जीरो होगा और फ्लक्स लाइंस पैरेलल होंगी, तो यानी कि फ्लक्स लाइंस कुछ इस तरीके से ही तो जा रही होंगी, ये रहा ऐसे।
ठीक है, ये तो मतलब क्या होता है, आपको हमेशा याद रखना है कि जो एम एन ए होती है वो हमेशा परपेंडिकुलर होती है मैग्नेटिक फील्ड एक्सिस के, मैग्नेटिक फील्ड लाइंस के। समझ में आ रही बात है? तो अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइंस इस तरीके से जा रही हैं तो इसके परपेंडिकुलर ये लाइन आएगी, this is, this should be the M N A. और अगर मान के चलते हैं कोई मशीन है जिसके अंदर एम एन ए इधर शिफ्ट हो गई, तो इसका मतलब उसके रोटर से पास होने वाली जो फील्ड लाइंस हैं वो इस तरीके से होंगी। तो यहाँ पर ये जो एम एन ए है this is again perpendicular to this magnetic field lines. समझ में आ रही बात ये? तो अब देखो यहाँ पर ये सारे कॉन्सेप्ट हो गए, this is the third concept. अब देखो यहाँ पर ये तीनों कॉन्सेप्ट को अगर मैं मिला देता हूँ एक ही में, तो देखते हैं क्या होता है। तो देखो यहाँ पर कहा गया है कि भैया डीसी मोटर जो है उसमें मैक्सिमम फ्लक्स किस पार्ट पे होगा। तो डीसी मोटर मान के चलते हैं, ये हमारी डीसी मोटर है, है ना, और मोटर है और ये घूम रही है, मान के चलते हैं इधर। तो अगर इधर घूम रही है तो एम एन ए क्या होगा, in the opposite direction shift होगा, तो this should be the M N A. अगर ये एम एन ए है तो इसके परपेंडिकुलर ही फ्लक्स होगा, तो फ्लक्स लाइंस कुछ इस तरीके से होंगी। अब फ्लक्स लाइंस ऐसे कब होंगी, तो जब यहाँ से सारी फ्लक्स लाइंस इधर से पास हो रही होंगी, ये ऐसे, समझ में आ रही बात ये, ये जा रही होंगी एंड then इधर ऐसे करके ये इसमें घुस रही होंगी यहाँ पर। समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो गया। तो अब क्या होगा, अगर इस तरीके से जा रही होंगी तभी ये सारी कंडीशन सही बैठेंगी। तो ये कंडीशन हो गई सबसे पहले, ये कंडीशन हो गई। अब देखो यहाँ पर, तो अगर इस तरीके से जा रही है तो मोटर अगर घूम इधर की तरफ रही है तो टाटा बाय बाय किसे करेगी, इसे। So this is the trailing edge and this is the trailing edge. ये हो गया तुम्हारा लीडिंग एज और ये भी हो गया लीडिंग एज। तो अब देखो तो क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि कौन से पार्ट में डीसी मोटर में मैक्सिमम फ्लक्स इकट्ठा होता है। तो मैक्सिमम फ्लक्स कहाँ इकट्ठा होगा, लीडिंग एज में। देख रहे हो यहाँ पर इकट्ठा हो रहा है due to the cross magnetization effect. तो आप देख सकते हो यहाँ पे, तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, C one is the correct option. समझ में आ रही बात ही, I hope concept clear हो गया होगा। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि speed of a motor generator set जिसके अंदर छह पोल की इंडक्शन मोटर है, चार पोल की डीसी जनरेटर है। ओके, जब भी ऐसा कभी हो कि एक मोटर है और उससे एक जनरेटर हम लोग चला रहे हैं, ठीक है, और तुमसे कहा जाए कि आपको रोटर की स्पीड निकालनी है, तो रोटर की स्पीड जो होगी आपकी, ठीक है, इंडक्शन मोटर है, ठीक है, speed of the motor generator set consisting of six pole induction and a four pole DC generator, three phase fifty hertz supply is dash RPM. अब देखो एक बात समझ लो, यहाँ पे कोई स्लिप की जानकारी नहीं दी गई है, तो हम स्लिप को जीरो मान के चलेंगे, ठीक है, मतलब हम मान के चलेंगे कि N R equal to N S है। अगर दे रखी होती तो अलग बात होती। तो एन एस की वैल्यू निकालो, N S equal to one twenty F by P होगी, ठीक है। अगर one twenty F by P है तो इस कंडीशन में क्या होगा, फ्रिक्वेंसी में पता है पचास हर्ट्ज। ना पी के अंदर सबसे बड़ा खेल होता है, जब भी ऐसा होगा कि दो अलग अलग पोल के मोटर जनरेटर सेट है, मतलब ये मोटर जो तुम्हारी यूज़ कर रहे हो वो सिक्स पोल की है and a four pole DC generator है, ठीक है, सॉरी जो जन, मोटर है इंडक्शन मोटर सिक्स पोल की एंड डीसी जनरेटर कितना है तुम्हारा, वो है फोर पोल का।
फोर पोल। तो ऐसे केस में टोटल पोल्स कितने होगा, तो पी इक्वल टू हो गया चार प्लस छः इक्वल टू हो गया दस। तो यहाँ पे आंसर आ जाएगा one twenty into fifty divide by ten. तो इसको सॉल्व कर लिया, five twelve five sixty, six hundred R P M. So this should be the, this should be the speed, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर स्पीड ऑफ डीसी जनरेटर। तो स्पीड ऑफ द मोटर यहाँ पे आपकी निकल के आ गई होगी। आई होप आपको समझ में आ गया होगा मोटर जनरेटर सेट कितने स्पीड से चलेगा, 600 आरपीएम से चलेगा। तो B one is the correct option. और बहुत हैरानी की बात है, मतलब यहाँ पर 90% लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत आंसर दिया है। समझ में आ रही बात है? So again it is an important part. I hope आपको क्लियर हो गया हो किस तरीके से ये सॉल्व हो रहा है। और ये क्वेश्चंस बहुत पूछे जाते हैं इस टाइप के, तो काफ़ी क्वेश्चन आपको समझ में आ रहे होंगे, कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे होंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको मैक्सिमम लोगों ने सही आंसर इसका टिक करा था, तो एक बार हम भी देख लेते हैं कि क्या है कि फोर पोल की फिफ्टी हर्ट्ज इंडक्शन मोटर है जिसका रोटर रेजिस्टेंस पॉइंट थ्री ओम है, यानी कि रेजिस्टेंस दे रखा है जीरो पॉइंट थ्री ओम और एक्स दे रखा है one point two ohm stand still पे। What is the value of the speed at maximum torque? तो आपको पता है इंडक्शन मोटर की जो स्पीड होती है वो one minus S into N S होती है, है ना। अब एस ये बात कर रहे हैं एस एट मैक्सिमम टॉर्क, तो ये जो कंडीशन होती है ये इसकी वैल्यू कितनी होती है, ये होती है तुम्हारी सिंपली आर बाई एक्स, ठीक है। तो इसको सॉल्व कर लो, zero point three divide by one point two यानी कि वन बाई फोर, है ना। क्लियर हो गया यहाँ पर, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव। तो ये वैल्यू को अगर सॉल्व करेंगे तो one minus zero point two five into N S और ये कितना निकल के आएगा zero point seven five into N S. अब एन एस की वैल्यू कितनी होगी, one twenty into F divide by P. Number of poles दे रखे हैं, हाँ दे रखे हैं चार। तो इस पर्टिकुलर इक्वेशन को सॉल्व कर लो, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन था, काफ़ी हद तक लोगों ने सही करा। करेक्ट ऑप्शन होगा यहाँ पे one one two five R P M, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि हैवी लोड की कंडीशन के अंदर रिलेशन क्या होगा स्पीड टॉर्क स्लिप का। तो एक बात समझो ध्यान से, अगर हम स्पीड टॉर्क इंडक्शन मोटर में स्लिप में बनाते हैं, टॉर्क हो गया, स्पीड हो गई, तो ये कुछ इस तरीके का कर्व मुझे देखने को मिलता है, ये रहा, समझ में आ रही बात है। And this is the particularly T starting torque, जहाँ से मोटर स्टार्ट होती है। यहाँ पे अगर हम बात करते हैं आ, ओके ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पर। तो अगर हम इस आ, नहीं वेट यार, एक मिनट एक मिनट रुको, गलत बन गया कर, उल्टा बना दिया मैंने, इस तरीके से बनेगा। ये हो गई स्पीड है, ये टॉर्क है, तो कर्व जाएगा आपका यहाँ से, ठीक है, हाँ अब सही है, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पर। तो ये हो गया हमारी, जब स्पीड जीरो होगी N equal to zero and ये N equal to N S, ठीक है, तो N equal to N S पे टॉर्क जीरो बनेगा, एन इक्वल टू जीरो पे टी स्टार्टिंग टॉर्क बनेगा, और ये है तुम्हारा मैक्सिमम टॉर्क टी मैक्सिमम, ठीक है, टी मैक्सिमम बनेगा एट एक पर्टिकुलर स्पीड, जिसको हम कह सकते हैं उस पर्टिकुलर स्पीड पे जो स्लिप होगी वो होगी एस टी एम, जो अभी हमने पीछे निकाली थी, ठीक है।
ठीक है, अब देखो यहाँ पे ध्यान से देखो तो ये रीज़न मैंने बना दिए। ना आपको अगर ध्यान होगा, मैंने बताया था आप लोगों को कि ये वाला जो पर्टिकुलर जोन होता है, ये वाला, ठीक है, this is what we called unstable zone, ठीक है, एंड ये वाला जो जोन होता है this is what we called stable zone. तो अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो जैसे जैसे हमारी स्लिप की वैल्यू जीरो से वन की तरफ जा रही है, वैसे वैसे आप देखोगे कि टॉर्क की वैल्यू भी बढ़ रही है। तो यानी कि टॉर्क जो है यहाँ डायरेक्ट प्रोपोर्शन हो गया स्लिप के, ठीक है, बहुत ही सिंपल सा केस है। नाउ जैसे ही आप इस मैक्सिमम वैल्यू को पार करोगे, अब क्या होगा, स्लिप की वैल्यू तो बढ़ रही है लेकिन टॉर्क की वैल्यू डाउन हो रही है, यानी कि इस पर्टिकुलर जोन की बात करेंगे तो टॉर्क इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो गया स्लिप के, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये दो जोन होते हैं, एक होता है torque direct proportional to slip का जोन जो कि स्टेबल होता है, and the other one is the unstable zone. तो जब भी हम बात करते हैं, अगर हम हैवी लोड्स की बात करते हैं तो हैवी लोड की कंडीशन के केस में हम लोग कुछ इस एरिया में आ जाते हैं। तो हैवी कंडीशन के लोड में जो टॉर्क होती है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगी स्लिप के। तो B one is the correct option. I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि सिंक्रोनस मोटर के केस में निगेटिव फेज सीक्वेंस कब एग्जिस्ट करेगा। तो आप लोगों को पता है कि पॉजिटिव हो या नेगेटिव हो या जीरो हो, ये तीनों के तीनों जो फेज सीक्वेंसेस होते हैं बेसिकली सिमेट्रिकल कंपोनेंट का पार्ट है ये, और ये पिक्चर के अंदर तब एंट्री होती है जब अनबैलेंस सप्लाई की बात होती है। अनबैलेंस समझ में आ रहा है? तो जब भी हम अनबैलेंस सप्लाई की बात करेंगे तभी ऐसा होगा। तो जब भी किसी सिंक्रोनस मोटर को अनबैलेंस्ड वोल्टेज से हम सप्लाई करेंगे तब ये पिक्चर के अंदर एंट्री लेते हैं। आप ध्यान रखना, ये मैंने एक शॉर्ट सीरीज कवर करी थी सात लेक्चर की, सेवन लेक्चर्स हैं हार्मोनिक्स के ऊपर, वहाँ पे जाके देखना बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो वहाँ पे मैंने ये चीज़ कवर करी है। ओके, तो यहाँ पर सप्लाई बी वाला is the correct option. Now next question की बात करते हैं कि सिंक्रोनस मोटर कौन सी स्पीड के लिए अट्रैक्टिव होती है जिसका हम इस्तेमाल करते हैं। तो बेसिकली सिंक्रोनस मोटर ना लो स्पीड के लिए चलाई जाती है, तो 300 RPM is the C one is the correct option. बल्कि आप अगर सिंक्रोनस मोटर को एप्लीकेशन के लिए लेना है तो अल्ट्रा लो स्पीड के लिए भी हम खरीद सकते हैं। Ultra low speed, ultra low speed के लिए भी सिंक्रोनस मोटर जो होती है वो परफेक्टली काम करती है, ठीक है, क्योंकि इसकी एफिशिएंसी हाई होती है और हमें कांस्टेंट स्पीड मिलती रहती है, ठीक है। लेकिन हाँ, अल्ट्रा लो स्पीड पर चलाओगे तो पावर इलेक्ट्रॉनिक कन्वर्टर चाहिए होंगे ताकि हम लोग फ्रिक्वेंसी को कंट्रोल कर सकें। नेक्स्ट यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है कि फ्लक्स पर पोल अगर कोई सिंक्रोनस मोटर का जब वो सप्लाई से कनेक्ट नहीं थी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, और वो कितना है, फाइव वन है, यानी कि फाइव वन है विदाउट लोड, जब हमने उसके ऊपर कोई लोड नहीं डाला है, और जब हमने उसको सप्लाई से कनेक्ट कर दिया यानी कि उसको लोड डाल दिया उसके ऊपर, तो वहाँ पर क्या हुआ है, इसकी जो फ्लक्स है वो कितना हो गया, three by four five one हो गया है, मतलब थ्री बाई फोर हो गया है, ठीक है। आ, तो नो लोड करंट जो कि सप्लाई से ड्रॉ हुआ वो कैसा होगा, तो भाई देखो अगर फ्लक्स पहले कितना था, फाइव था, और वो कितना हो गया थ्री बाई फोर, यानी कि फ्लक्स की वैल्यू डाउन हुई है। फ्लक्स की वैल्यू डाउन का मतलब क्या हुआ, डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट देखने को मिला है, डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट, ठीक है, क्लियर हो रहा है। और डीमैग्नेटाइजिंग इफेक्ट किसमें, अब देखो बड़े ध्यान से, अगर मोटर की बात करते हैं सिंक्रोनस मोटर, तो सिंक्रोनस मोटर के अंदर जो होता है डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट जो होता है वो लीडिंग करंट की वजह से होता है, लीडिंग करंट, ठीक है, अगर लीडिंग करंट मोटर ड्रॉ करती है।
वहीं पर अगर सिंक्रोनस जनरेटर है तो उसके अंदर क्या होता है, उसके अंदर डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट क्रिएट होता है अगर जनरेटर क्या करता है, लैगिंग करंट को सप्लाई करता है। समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो गया यहाँ पर। तो मोटर अगर लीडिंग करंट को एब्जॉर्ब करेगी तब डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट होगा, जनरेटर जब लैगिंग करंट को सप्लाई करेगा तब डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट होगा। तो यहाँ पर क्या पूछा गया, सिंक्रोनस मोटर है तो ऐसा कब होगा, लीडिंग करंट जब मोटर एब्जॉर्ब करेगी, यानी कि जो सप्लाई हो रही है मोटर को, जो सप्लाई दी जा रही है वो कैसी दी जा रही है, लीडिंग करंट की सप्लाई दी जा रही है। समझ में आ रही बात ये? तो लीडिंग दी सप्लाई वोल्टेज, तो करंट जो होगी वो लीड करेगी तब डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो B one is the correct option. 2015 E S में क्वेश्चन आया था, बढ़िया क्वेश्चन है। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे पूछा गया है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी जो होती है fully charge lead acid cell की वो कितनी होती है। ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। तो देखो ये मैंने बैटरी का क्वेश्चन एक डाल लिया था, काफ़ी हद तक लोगों ने सही करा है। आ, देखो एक बात समझो, जब भी हम बात करते हैं ना लेड एसिड बैटरी की, तो लेड एसिड बैटरी के अंदर जो आ, एसिड यूज़ होता है, कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जैसे कौन सा एसिड यूज़ होता है, तो बेसिकली इसके अंदर dilute, dilute sulphuric acid, sulphuric acid use होता है, सल्फ्यूरिक एसिड। ठीक है, डाइल्यूट पानी से उसको डाइल्यूट कर देते हैं थोड़ा, और इसका इस्तेमाल कैसे करा जाता है, एज एन इलेक्ट्रोलाइट, एक इलेक्ट्रोलाइट की तरह इसका इस्तेमाल करा जाता है। सही है, क्लियर हो गया यहाँ पर। Now next चीज़ यहाँ पे पूछी गई है कि स्पेसिफिक ग्रेविटी ना, स्पेसिफिक ग्रेविटी बेसिकली ये बताती है कि लेवल ऑफ चार्ज को सिग्निफाई करती है, लेवल ऑफ चार्ज की तुम्हारी बैटरी जो है वो कैसी है, कितनी चार्ज है। ठीक है, तो लेवल ऑफ चार्ज को, तो अगर मान के चलते हैं बैटरी हंड्रेड परसेंट चार्ज है तो इसकी जो वैल्यू होगी स्पेसिफिक ग्रेविटी की वो होगी वन पॉइंट टू वन से लेके वन पॉइंट टू एट के अप्रॉक्स। ठीक है, वन पॉइंट टू एट, समझ में आ रही बात ये है ना। और अगर मान के चलते हैं ये सेवेंटी फाइव परसेंट है तो सेवेंटी फाइव परसेंट केस में ये होगी वन पॉइंट टू फाइव, अगर फिफ्टी परसेंट चार्ज है तो होगी वन पॉइंट टू टू, अगर होगी ट्वेंटी फाइव परसेंट तो वन पॉइंट वन नाइन, और अगर फुली डिस्चार्ज है, ज़ीरो परसेंट चार्ज है तो ऐसे केस में वन पॉइंट वन थ्री। अब देखो यहाँ पर अगर हम देखें सबसे ज़्यादा जो वैल्यू दे रखी है वो वन पॉइंट टू वन ही दे रखी है, तो बी वन को टिक करेंगे, वैसे अप्रॉक्सीमेटली वन पॉइंट टू एट के अप्रॉक्स इसकी वैल्यू होती है। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर, तो B one is the correct option. Next यहाँ पूछा गया है कि कौन सा लॉ जो है वो इलेक्ट्रोलिसिस में काम करता है। तो एक्चुअली इलेक्ट्रोलिसिस की बात करें तो फैराडेज के जो लॉज हैं यही इलेक्ट्रोलिसिस में काम करते हैं, तो A one is the correct option. Basically Faraday ने इलेक्ट्रोलिसिस के लेके दो लॉ दिए थे, law number one and law number two. Law number one मैं एक थोड़ा सा बहुत ही शॉर्ट में आपको बता देता हूँ, वो ये बताता है कि जो भी रिएक्शंस होंगे, ठीक है, मतलब बैटरी के अंदर जो अमाउंट ऑफ रिएक्शन होगा, ठीक है, इलेक्ट्रोड्स पे इलेक्ट्रोलिसिस के प्रोसेस के दौरान, वो मतलब जो भी रिएक्शंस होंगे इलेक्ट्रोड पे, रिएक्शन ऑन इलेक्ट्रोड, ठीक है, जो भी होंगे वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होंगे कि करंट कितना उसके अंदर से हम लोग पास करवा रहे हैं। ठीक है, दूसरा लॉ नंबर टू ये कहता है कि जो भी सब्सटेंस उन इलेक्ट्रोड के आसपास जमा होगा या लिबरेट होगा या इलेक्ट्रोड जो छोड़ेंगी, ठीक है, वो जो होगा वो डायरेक्टली प्रोपोर्शन होगा किसके, देयर इक्विवेलेंट वेट के, देयर इक्विवेलेंट वेट। ये शॉर्ट मैंने कवर करा है, बहुत डिटेल्ड है ये अपने आप में, तो कभी हम लोग बैटरी का अगर, अ, कवर करेंगे तो वहाँ पे हम इस चीज़ को थोड़ा सा और डिटेल में जाएंगे, लेकिन अभी के लिए इतना ही है, ठीक, क्लियर हो गया। So these are the two Faraday's laws जो कि इलेक्ट्रोलिसिस के नाम से जाने जाते हैं, लॉ ऑफ इलेक्ट्रोलिसिस। नेक्स्ट यहाँ पूछा गया है कि एन टाइप सेमीकंडक्टर इनमें से कौन सा है, तो एन टाइप आपको पता होगा एक होता है पी टाइप, एक होते हैं एन टाइप, ठीक है। पी टाइप के अंदर क्या होता है, पी टाइप के अंदर बेसिकली हम लोग होल्स हमारे पास ज़्यादा होते हैं कंपेयर टू द होल्स जो होते हैं वो हमारे मेजॉरिटी में काम करते हैं, और एन में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो मेजॉरिटी में काम करते हैं। तो पी टाइप में क्या होता है, बेसिकली हम लोग ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी मिलाते हैं और एन टाइप में पेंटावेलेंट इंप्योरिटी को हम लोग मिलाते हैं। तो जैसे फॉर एग्जांपल हमारे पास जो सिलिकॉन मौजूद होता है उसके पास चार बॉन्ड के लिए मौजूद हैं और इसके अंदर हमने एक दो तीन ट्राइवेलेंट इंप्योरिटी मिलाई, तो इन दोनों ने तो इन तीनों ने बॉन्ड बना लिया और एक हमारे पास जो था वो खाली जगह रह गई, ठीक है। तो it will act as an hole, ठीक है, समझ में आ रही बात है। अब ये इलेक्ट्रॉन जब यहाँ जंप करेगा तो यहाँ होल बन जाएगा, तो होल्स मतलब क्रिएट हो जाते हैं। वहीं पर अगर हम बात करते हैं सिलिकॉन है चार और पेंटावेलेंट इंप्योरिटी ले लेते हैं, एक एक्स्ट्रा है, ठीक है, एक एक्स्ट्रा। तो अब क्या होगा, इन चारों ने आपस में बॉन्ड बना लिए, इन चारों ने, अब ये इलेक्ट्रॉन बचा रह गया, ये इलेक्ट्रॉन जो होता है it will act as a free electron की तरह काम करेगा और ये कहलाती है तुम्हारी एन टाइप। समझ में आ रही बात ही, क्लियर हो गया होगा। So this these are the important part जिस तरीके से हम लोग की ये काम करते हैं। तो अगर आपसे पूछा जाए एन टाइप सेमीकंडक्टर कौन से हैं, तो एम टाइप वो होते हैं जो पेंटावैलेंट इंप्योरिटी से बने होते हैं। तो देखा जाए तो ये सब के सब जो हैं वो एन टाइप ही हैं, क्योंकि ये, ये और ये, ये तीनों के तीनों जो है वो पेंटावैलेंट इंप्योरिटी का पार्ट है। तो I hope समझ में आ गया होगा। तो D one is the correct option. I hope कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था और सरल क्वेश्चन था। कुछ क्वेश्चन ऐसे भी डाले मैंने कि जिससे कुछ तो बच्चे नंबर स्कोर कर ही लें, ठीक है। समझ में आ रही होगी बात ये, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। I hope आपको समझ में आ गया होगा। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन बता देना। आ, काफ़ी हद तक मैं क्वेश्चंस को डिटेल में समझा रहा हूँ, फिर भी अगर कोई डाउट रह जाएगा तो हम क्वेश्चन आंसर का सेशन करेंगे अल्टरनेट वीक में, तो वहाँ पे उसको कवर कर लेंगे। ना यहाँ पे क्वेश्चन आया हुआ है कि अगर जो रिस्पॉन्स दे रखा है ना, ये मैंने ना थोड़ा सा कंट्रोल सिस्टम के भी कुछ क्वेश्चंस डाले थे सिंपल सिंपल से कि आ, जो कि काफ़ी पूछे जाने की उम्मीद रहती है। तो इस क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये जो पर्टिकुलर कर्व दे रखा है ये किस चीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो बेसिकली आप ये बात समझो, ये एक अंडर डैम्प्ड ऑसिलेशंस को, अंडर डैम्प ऑसिलेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है, सेकंड ऑर्डर का अंडर डैम्प ऑसिलेशन। और जो भी अंडर डैम्प सेकंड ऑर्डर के ऑसिलेशंस होते हैं उनके अंदर जो डैम्पिंग कोएफिशिएंट की वैल्यू होती है वो ज़ीरो से लेके वन के बीच में होती है, ठीक है। और जब भी ऐसा कभी होता है ज़ीरो से लेके वन के बीच में, तो वहाँ पर हमारे पास आप देख सकते हो ये वाली कंडीशन मैच करती है। तो ज़ीरो से वन के बीच में अंडर डैम्प कोएफिशिएंट जो होंगे वो वर्क करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर correct option D one is the correct option. Now ये पूछा गया था कि if the gain of an open loop system is doubled, अगर किसी ओपन लूप सिस्टम का गेन अगर हम उसको डबल कर दें, ठीक है, टू टाइम्स, ठीक है, टू जी कर दें मान के चलते हैं, तो गेन मार्जिन पे क्या फ़र्क पड़ेगा। तो ये नाइन्टी परसेंट लोगों ने इस क्वेश्चन को गलत करा, बहुत अजीब बात थी। बेसिकली गलत क्यों हुआ होगा, क्योंकि उनके पास इक्वेशन फार्मूला नहीं याद होगा। This is a basically a fact और फार्मूला बेस्ड क्वेश्चन। तो आपको याद रखना है गेन मार्जिन जो होता है वो इक्वल टू होता है वन बाई गेन का मैग्नीट्यूड, ठीक है। तो अब यहाँ पे देख सकते हो अगर हम बात करते हैं गेन को हमने डबल कर दिया तो वन बाई टू जी कर दिया, तो ये जी एम कितना हो गया, हाफ हो गया, समझ में आ रही। तो just C one is the correct option, half इसका आंसर होगा, ठीक है। कितनी बार आप देख सकते हो एग्जाम में पूछा गया है। ना ये बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था कि दो लैंप हैं, एक ग्रीन है ये वाला और एक रेड है ये वाला, और ये पूछी गई है कि अगर हमने इसके मोटर सर्किट से कनेक्ट कर रखा है, इंडक्शन मोटर है हमारे पास, तो कौन सा बल्ब जल जाएगा और कब जलेगा, ठीक है। तो अब जरा देखते हैं। देखो एक बात समझो, लैंप जलेगा कब? देखो सबसे पहले हम बात करें इंडक्शन मोटर की खास बात क्या होती है कि जैसे ही हम इसको ऑन करते हैं तो it will draw huge amount of current. तो ये ह्यूज अमाउंट का करंट ड्रॉ करेगी, तो ये जो ह्यूज इनरश करंट आएगा, ये करंट जो होगा किसी भी बल्ब को जलाने के लिए सफिशिएंट रहेगा, ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पर। अब देखो अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो अगर हमने स्विच को ओपन रहने दिया, अगर स्विच ओपन रहने दिया तो ऐसे केस में सारा करंट इस बल्ब से पास होते हुए मोटर में जाएगा। तो यानी कि जैसे ही ऐसा होगा ये बल्ब जो जी वाला है it will blow off, मतलब बिल्कुल बर्न हो जाएगा, तो ये बर्न हो जाएगा, समझ में आ रहा है। तो अगर हमने क्या करा, एस को ओपन रहने दिया, एस को ओपन रहने से क्या होगा, जो जी है वो क्या हो जाएगा, वो बर्न आउट हो जाएगा। तो ये तो क्लियर हो गया, जैसे ही बर्न होगा सप्लाई कट हो गई, सप्लाई वहीं रुक जाएगी, ठीक है। तो जी कब बर्न होगा, जब हम लोगों ने स्विच को ओपन रखेंगे ना। अगर मान के चलते हैं हमने स्विच को क्लोज कर दिया, एक क्वेश्चन, एक पॉइंट समझ में आ गया ना। इसको थोड़ा सा रब कर लेते हैं, आ, हाँ ये रहा, इसको थोड़ा साफ कर लेते हैं ना। अब देखो दूसरा केस की बात करते हैं। अब मान के चलते हैं हमने स्विच को क्लोज कर दिया, तो स्विच को क्लोज कर देंगे तो करंट जो होगा वो बाईपास हो जाएगा इस स्विच से, तो जी बच जाएगा, ठीक है। अब ये करंट सारा यहाँ पहुंचेगा ना इंडक्शन मोटर में, यहाँ पे इन्होंने ये इंडक्टर बनाया हुआ है। अब इंडक्टर क्या करेगा, इंडक्टर में जब ह्यूज अमाउंट की करंट आएगी तो inductor inductor will act as an open circuit. तो ऐसे केस में क्या होगा, ये सारी करंट इस बल्ब से डाइवर्ट हो जाएगी, सही है। अब ये जब इस बल्ब से डाइवर्ट होगी तो ये बल्ब जल जाएगा। तो अगर हम लोग स्विच को क्लोज कर देते हैं तो ऐसे केस में क्या होगा, जी तो बच जाएगा लेकिन आर जो होगा वो बर्न हो जाएगा, समझ में आ रही बात ये। तो जी जलेगा जब एस ओपन होगा एंड रेड बल्ब जलेगा जब एस क्लोज होगा। तो C one is the correct option. बढ़िया क्वेश्चन था, आई होप आपको मजा आया होगा इस क्वेश्चन करने में। ये मेरा एक्सप्लेनेशन है, अगर आपके पास कोई डिफरेंट एक्सप्लेनेशन है तो कमेंट सेक्शन में बताना, हो सकता है हम उस तरीके से इसको सॉल्व कर सकें, तो वहाँ पे आप बता देना, ठीक है। यहाँ पे पूछा गया है, ठीक है, इसरो में आया था और ये थ्री फेज थ्री एलिमेंट का एनर्जी मीटर है जिसका चार फोर वन फाइव वोल्ट है, फिफ्टी हर्ट्स है, प्रेशर कॉयल रेटेड फॉर, ठीक है। तो ये पूछा गया है। तो एक्चुअली मैंने इसका आंसर देख रहा था, तो यूथ पब्लिकेशन जो है उसके अंदर जो आंसर दिया हुआ था उसके बेसिस पे मैंने ये पेपर तैयार करा था। तो वहाँ पर आंसर दिया होता टू फोर्टी वोल्ट, जो कि गलत ऑप्शन है। करेक्ट ऑप्शन जो होगा वो फोर वन फाइव, यानी कि C one is the correct option, ठीक है। तो जिन लोगों का आ, आप लोग देख लेना, जो मार्क्स आपके मैंने भेज दिए हैं सब लोगों के लिंक पे, तो जो आंसर शीट है उसमें करेक्ट कर लेना।
415 वोल्ट, ये करेक्ट ऑप्शन होगा। क्यों होगा? क्योंकि जब भी हम बात करते हैं थ्री फेज थ्री एलिमेंट की, तो इसके अंदर बेसिकली जो प्रेशर कॉइल होती है, प्रेशर कॉइल वो बेसिकली दो फेजेस के बीच में वो अटैच होती है। तो फॉर एग्जांपल आर फेज और वाई फेज के बीच में है, ठीक है। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये प्रेशर कॉइल जो होगी ये मस्ट बी रेटेड होनी चाहिए लाइन वोल्टेज को बर्दाश्त करने के लिए। तो लाइन वोल्टेज कितना दे रखा है, 415 वोल्ट जो दिया हुआ है वैसा ही सेम आ जाएगा। तो 415 यानी कि C one is the correct option. समझ में आ रही बात ये? तो जो यूथ पब्लिकेशन है उसमें 240 दिया हुआ है और यही चीज़ आप इसको करेक्ट कर लेना। क्लियर हो गया यहाँ पर? I hope आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहाँ पर। तो C one is the correct option, ठीक है, मार्क कर लेना इसको। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे दे रखा है कि एक 60 एम्पेयर 220 वोल्ट एनर्जी मीटर 51 रिवॉल्यूशन लेता है 35 सेकंड में फुल लोड टेस्ट पे। तो हमें बताना है कि परसेंटेज एरर कितना होगा अगर मीटर का जो कांस्टेंट है वो है four twenty, four twenty revolution पर किलोवाट आवर, ठीक है। तो देखो हो क्या रहा है बेसिकली, एक हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जब भी हमें इस टाइप क्वेश्चन आता है, मैंने यूथ पब्लिकेशन की सीरीज कवर कराई है, आप लोगों ने मेजरमेंट की देखना जाके लगभग 17 लेक्चर्स मैंने कवर करे, उसमें मैक्सिमम जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे थे मेजरमेंट के वो सब के सब कवर करें यूथ पब्लिकेशन के। तो उसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो बेसिकली यहाँ पे जो एरर की बात हो रही है वो किसके बीच में हो रही है कि जो हम एनर्जी निकालने की कोशिश कर रहे हैं थ्योरेटिकली माइनस जो हम एनर्जी निकालने की कोशिश कर रहे हैं रियल वैल्यू की प्रैक्टिकली, ठीक है, क्लियर हो रहा है यहाँ पर। तो इन दोनों के बीच में हम लोग कंपेयर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो अगर थ्योरेटिकली निकालोगे, ठीक है, तो थ्योरेटिकली कितनी होगी, V I cos phi into T, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर। तो यहाँ से हमने निकाल लेते हैं तो एनर्जी कितनी निकल के आ जाएगी, ये वोल्टेज कितना दे रखा है 220 इंटू करंट कितना दे रखा है 60 इंटू कॉस फाई, कुछ नहीं दे रखा तो 1 ले लेते हैं, इंटू टाइम पीरियड 35 सेकंड, ठीक है। अब इसको आप सॉल्व कर लो तो ये वैल्यू अगर सॉल्व करोगे तो निकल के आएगी four six two zero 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 joule, ठीक है। अब यहाँ पर ये आ गई सेकंड्स में, अब इसको मुझे आर में कन्वर्ट करना है तो divide by three six zero zero R हो गया, और प्लस किलो में कन्वर्ट करना है तो इंटू टेन की पावर थ्री, तो इसको सॉल्व कर लेंगे तो वैल्यू निकल गई zero point one two eight kilo watt hour, ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पर, समझ में आ रही है, I hope आपको समझ में आ गई होगी। तो ये वॉट सेकंड थी, ये वॉट आवर हो गई, एंड डिवाइड बाई टेन की थ्री किलो वाट आवर, तो जीरो पॉइंट वन एट निकल के आई। अब अगर हम यहाँ पर जरा देखें तो इस केस में देख लेते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, सिंपली अगर रियल में निकालें तो 51 रिवॉल्यूशन लिए डिवाइड बाई 420, ठीक है, क्लियर हो गया। इसको सॉल्व कर लोगे तो कितना आएगा 0.121। ना ये वैल्यू जो निकल के आई ये आपकी अगेन निकल के आई किलोवाट आवर में, ठीक है, तो किलोवाट आवर तो ये आई एक्चुअल निकल के, ये है थ्योरेटिकली। तो जरा सॉल्व कर लो तो 0.128 minus 0.121 divide by theoretical value 0.128। इसको सॉल्व कर लोगे, अगर आप इसको सॉल्व करोगे तो करेक्ट आंसर निकल के आ जाएगा 5.13%। तो that is particularly the percentage error. समझ में आ रही बात ये? तो B one is the correct option. I hope आपको समझ में आ गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए इस केस में, है ना। यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं कि एक्स की वैल्यू क्या होगी, sorry if X is the inductive reactance per phase, R जो है वो रेजिस्टेंस पर फेस है शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन का, तो पावर फैक्टर एंगल कितना होगा मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन की कंडीशन में। तो आपको याद रखना है कि मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन जो होता है, maximum voltage regulation in short transmission line, जब भी हम बात करते हैं शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन की तो उसकी कंडीशन क्या होती है, मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन हमें तब मिलेगा जब टेन फाइव की वैल्यू कितनी हो जाएगी, एक्स बाई are हो जाएगी। समझ में आ रही बात है? तो अगर आप चाहते हैं कि शॉर्ट ट्रांसमिशन लाइन में मैक्सिमम वोल्टेज रेगुलेशन हो तो वो होगा जब टेन फाइव की वैल्यू एक्स बाई are हो जाएगी। तो यहाँ से फाइव निकाल लो, phi equal to tan inverse X by R and this phi is the basically the power factor angle. यानी अगर हमसे कोई कह दे कि short transmission line at maximum voltage regulation पर पावर फैक्टर कितना होगा, तो पावर फैक्टर के लिए इसी को हम लोग कॉस फाई कर लेंगे। समझ में आ रही बात है? तो यहाँ से हम निकाल सकते हैं। तो B one is the correct option. ठीक है, क्लियर हो गया होगा। नाउ लास्ट क्वेश्चन की रेसवे वायरिंग के दौरान अगर हम बात करते हैं रेसवे वायरिंग में, तो कौन से कलर का वायर जो होता है हमेशा यूज करा जाता है न्यूट्रल कनेक्शन के लिए। ठीक है, तो ये आरआरबी जेई का क्वेश्चन था और उन्होंने जो आंसर दिया था उन्होंने इसका आंसर दिया था बी, यानी कि white is the correct option. बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर ग्रीन लगाया है बट इसका आंसर होगा आपका व्हाइट। ठीक है, क्लियर हो गया यहाँ पे। तो रेसवे वायरिंग की बात हो रही है तो ये चीज़ आप ध्यान रखना जब भी आप क्वेश्चन टिक करो। ठीक है, तो ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। ध्यान रखना इसमें बहुत सारे लोगों ने इसका आंसर ग्रीन लगाया था। ग्रीन वाला जो होता है वो अर्थिंग के लिए यूज़ करते हैं, अर्थ वायर के लिए। ठीक है, तो अर्थ वायर के लिए जब आप यूज़ करेंगे देन आप ग्रीन यूज़ कर सकते हैं, लेकिन न्यूट्रल के लिए जब हमें यूज़ करना होगा रेस वायर में तो हम लोग वाइट ही यूज़ करेंगे। ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पर। आई आपको समझ में आ गया होगा। आ, रेस वायर क्या होता है, तो आप एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पे देख सकते हो इस तरीके के जो एक रेस वायर में बेसिकली क्या होता है, इस तरीके का हम कवर यूज़ करते हैं और अपने वायर को बिल्कुल क्लोज्ड चैनल में चलाते हैं। जैसे इस तरीके का आपने देखा होगा एक फंटी टाइप की आती है और इसमें सारी वायरिंग की होती है, केवल यहाँ पर हमारे तीन वायर निकले होते हैं। तो this is particularly known as raceway. ठीक है, तो रेसवे जैसे रेस ट्रैक होता है ना, वैसे ही इसको रेस वायर सिस्टम कहते हैं। तो जैसे रेस होती है ना, वैसे ही जैसे रेस एक ट्रैक पे होती है, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे हम ट्रैक टाइप का तैयार करते हैं और सारे वायर उसी के अंदर जा रहे होते हैं, ऐसे नहीं कि दीवारों पे चल रहे हैं। तो this is particularly known as raceway. Clear हो गया यहाँ पर, आई होप को समझ में आ गया होगा। तो इसमें जो व्हाइट कलर का वायर है वो बेसिकली हम लोग न्यूट्रल के लिए यूज़ करेंगे और याद रखना ग्रीन या ग्रीन येलो जो वायर होते हैं उनका इस्तेमाल हम लोग करते हैं अर्थिंग के लिए। ठीक है, तो यहाँ पे क्लियर हो गया, आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर आप चाहते हैं कि अगली बार Mock Test आप दें, जो कि हम लोग वीकली कंडक्ट करते हैं। अच्छा, कभी-कभी क्या होता है कि संडे की जगह हम लोग मंडे ट्यूसडे में कर लेते हैं, तो इतना यार चलता है थोड़ा सा, बिकॉज बहुत सारे प्रोजेक्ट एंड काम चल रहा है इस समय। स्विचगियर प्रोटेक्शन पे बहुत डिटेल में काम कर रहा हूँ मैं और बहुत इंटरेस्टिंग लेक्चर आपके सामने आएंगे।
तो इसीलिए थोड़ा सा कभी कभी आगे पीछे हो जाता है। तो वीकली, लेकिन आपको हर वीक एक मॉक टेस्ट देने को ज़रूर मिलेगा। तो आप देना चाहते हैं तो अपनी मेंबरशिप अपग्रेड करा लें। अगर आप मेंबर ही नहीं है तो प्राइम मेंबर बन जाएं, जाके देखें एक बार जो वीडियोस पड़े हुए हैं, बहुत ही क्लासिक वीडियोस हैं। और अगर आप mock test and PDF note चाहते हैं तो उसके लिए आप प्राइम मेंबर बन जाएं। <clears throat> इन पीडीएफ नोट्स के अंदर बेसिकली जो लेटेस्ट लेक्चर हैं उनकी बात की गई है, ठीक है। और वहीं पर अगर पुराने पीडीएफ नोट चाहते हो तो सिंपली यहाँ पे क्यूआर कोड दिया गया है, वन नाइन नाइन का स्कैन करें, मेल कर दें मेरे को एंड मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा पुराने पीडीएफ नोट्स का, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ पर। आपने अपने कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। कोई डाउट हो तो कमेंट सेक्शन बता देना, और कोई आंसर अगर आपको लग रहा है कि गलत है या आप उसको अलग तरीके से एक्सप्लेन कर सकते हैं तो वो भी बताना, उसको हम लोग आगे कंसिडर करेंगे। Thank you.